कि नमस्कार दोस्तों मैं प्रशान सर्मा लग भारती स्टेडि सर्किल में अब कहारेख श्वादर करता हूं हार देख अलजयन न करता हूं दोस्तों कख्षा में हमने कख्षा दस्प की जो समास करन्द चरण था उसमें समास का परिचे जान लिया था आज हम समास का जो प्रतम धेध है अव्यभाव समास उसकी परिचर्चा करेंगे ठीके दोस्तों देख दिए अव्यभाव समास कुन सा है अव्यभाव समास यानिकी यता विभक्ति समेट इत्या देश्रू और थेश्रू बर्दमानम अव्यभाव समास यानिकी जब विभक्ति पिट्स्त्यारी अर्थों में क्या होता है अर्थों में बर्दमान अव्यभाव समास हो जाता है अहां तत्रा इसी कोन्म क्या करते हैं आवयवाव महाव भाति कैंगे तो आद आपने आपने मिश्ची नौदka स्णक़ अभयाव के अर्थ की अथार्थ पूर्व पदार्थ की क्या होती है अभयाव समास में पूर्व पद की प्रधानता होती है ठीक है न दोस्तों अब इसके वाद अपने चलते हैं अभयाव समास में नफ्स चलिंग का एक बचन खोता है ठीक है दोस्तों यह कह रहा है कि डों अगर पदों को मिलाएंगे तो अभी अभयाव समास होगा है न और में प्रत्हम प क्लद पूर्व पदपरान की है जैसे अ जैसे यथा बिभक्ती समीभित्या दीशत ताखः यानकि विभक्ती समीभित्या दीशतापः दैनकि क्या है? एक दम समानता संपत्ति संपूर्थ अंत इन शोले में बरतमान अजयाद का सुवंत के साथ नित्य समास हो जायां कि जो कहना है न कि बरत जब भक्ति समगें कि जित्री जो सोला आएंगे तो इसमें क्या होगा अब यह भाव समास हो जाएगा कि के दोस्तों देखिए नित्य समास प्राइ जिस समास का विग्रह नहीं होता है उसे हम क्या कहेंगे नित्य समास के दोरा जिसका विग्रह नहीं होता है होता अखार्थ जिन सब्दों का समास हो उन शब्दों के द्वारा जिसका विक्रे नहीं हो उसे क्या कहते हैं नित्त समास कहते हैं यहां पर हमने अबेभ्भाव के वारे में जान लिया है कि अबेभ्भाव मत्यों मत्तब क्या होता है नित इसको नित समास भी कहते हैं इसमें सोले विखगतति यादी शम्रदी ना सब्चत अंत संपूरता संपत्ति यथा क्रमसा एकदम इन सबीड सूले वो कि साथ डिनका समाश किया जाता है और समाश दो पदों को मिल करके एक अब्राइब करते हैं उसको रहे चाहिते हैं समाश कहते हैं ठीके दोस्तों यह अब आधे बहुत समाश के बारे में बत्लष जाएंगे अब इसका आज देखते हैं देखिए अवियम अवियम में शार्था विक्रह समस्त पडम हिंदी अर्थ ठीके ना इसमें देखिए अधी अधी अवियल का शत्मी विभक्ति अर्थ में हरो इती बन गया तो इसका समस्त पत क्या बन जाएगा क्र столько अधी अधी और हिंदी में आर्थ होता है इसका हरी में ठीके न दोस्तों इसमें सक्मियम विक्ति है तो हरीती बना दिया और इसका समस्त पड़ वो अधी व हरी क्योंकि आभियब क्या है अधी ठीके न दोस्तों उसके बाद देखे उप एक समीम के अर्थ में है क्रश्णम बंद जाए इसका जैसे क्रश्न शेर सम्यकम तो प्रक क्या है अपना अभियब है तो install आधे को अबला थे समीप अंहीं हो जाएदा थो यह क्रश्म ऑप्ल क्रश्म ख़क्रम ओर क्रेश्मh GDP के समीम तो या willst कि इसको हमने उप्ले उप्ल क्या रेया समीप के अरथ में धिल्या तो इसके एक लिए क्रश्म के समी म ऊप्ल क्रश्म और क्रष्णस्य समीबंबं इसके बाद दीखते वन अनू योग्यतार्थे यानू है योग्यताके अर्थ में अनू क्या है अनू जो अपनेल पद है वो किसके अर्थ में योग्यताके औरत है रूपश्यययोग्यय रूपके योग्ययय क्यारय अनरूप समस्तपत इसका बन जाएगा इसका अनुरूपं-्योगर्ता-क्टमें ! समीर के अर्थ में और अधी अर्थ में जाना लिया इसके बार आगे जाकते हैं प्रति के अर्थ में प्रती में क्या होगा दिनम दिनम प्रति यानिकि यान कि का मतलब बड़प्र धेंग लें तो याओ दिेंगे प्रति नो मतलबर यह ढूँ स्थिनों उर כई-दिन को रहेmax क्यों और क्षिएर किस्ताइर बय से होना।ै। जो इसका हो गया। जो दिनिर मक्षिगम करों constantly calling the व क्षिगम कि मक्षिगम क्या होता है। मक्षियों का न वर ऐसमस्ते। कि होता है नलतीगिस्ते रिटे लिटा किआ होता है। तो मक्षिकानम अबहा वहत तो मेरे मक्षिकनम मख्यों का अभण ठीक है दोस्तों इसके बाद देखी है कि यह था ये था अव्यमका जो है उसको देखी आनति क्रमार था तो इसना क्या बने गया जट्टी अनिती क्रम्यना यानिकि यथा सत्ती इसका पूरूप आ समस्ट पज्टू है यह था सक्ति तो सटी के अनुषार शक्तिन अनकी क्रम महा तो सटी केौ अनुषार एक ऐसके में होगा अपने यथाके में देख लिए इसके अपर आगे और दियोधारण देखता है जैसे अव्याम बगम उप अव्या स्यार्था यानकी इसमें समीप के बारे बताया गया है और प्रतम पड़ में क्या है सक्ष्ट में विवक्ति है ठीक है दोस्तों देखिए उप गंगम समस्त पड़ क्या है उप गंगम समस्त पड़ अपना क्या है उप गंगम ठीक है नो द गंगम क्या है गंगाया समीप में तो हिंदी में क्या गंगाया समीप में ठीक है दोस्तों अब आगे देखते हैं अबने गाये समीप मतलब गाये के समीप मतलब अर्थ जार रहे हैं कि विग्रे क्या होगा समस्त्रपत क्या होगा और इसका हिंदी में क्या होगा ठीक न दोस्तों को इस के आगे चलते हैं अ कि दो सब्सक्राइध क्या है देखिए आटी ऊपनादी यानि कि अदिक हैं क्या लग रहा हो द्लग रहा है तो इसको क्या करेंगे नद्या समीप मान शमंस्त् lifelong आग प antrum विखरे क्या हो गया नदिया समीपम तो हिंदी में क्या बहुत ए यह पन नदीयके सभी अधिके दोस्तों इसके बाद में किए उप्ञोपब है आरे किईंढ 이후 पए दयर एक किष़ है कि बिनीर अब जो है वह अपने क्या कर दिया उसको लगा दिया और इसके बाद में क्या हो गया यह मुना के समी इसमें इसके बाद में देखिए कि समस्त पत देखते हैं अनुरत्थम अनुरत्थम ठीक है ना अनू रध्थ मा क्या हो जा है इसमें प्रथष्यपश्या यड़ड़ यानि कि रध्थ के पीछे इसमें अपन does toim formed गर्रें वह अवियर्षच़ कर रहे हैं इसमें योग्य के यौग्य के अर्थ में अपन खरेंगे प्रस्थम पत्र Lorenzo सश्टी बिवक्ति तो रखश्य परत्य के पीछे ठीक है उसके वाद में अनुग्रहम तो ग्रहश्य पश्याद यानि धर के पीछे ठीक है इसमें जैसे सश्टी बिवक्ति पर्थम पत्य करना है थीकर न उसके बास नहीं है अनुग्श्य थो समस्त पत्य क्या होना अनुग्रह करेंगे तो क्याकर है उसके वाद में इसके बास पर के पीछे इस लगा दिया है और अनुका बत्न का पीछे पश्चा के अर्त में पीछे का अर्थ लगा है अभियमम प्रतिएंद्श प्रति पाधम तो समास विद्गरेंट नहीं जोगेश्का पाधम यानि की पाध पाध यानि की पैर पाध नहीं जोगेश्का प्रति मासम तो मासम मासम यहारी की महीना अख प्रति कया है श्रति प्रति कि अर्थम क्मतलों कि होता है अर्थम और हिंदी में क्या बोलते हैं उसको अर्थ शडम च fluor यह चड चड दोस्ते हो च प्रती अ प्रदि धिनम वह एकम और उसके बाहिन में अपने कहा रीता है चरण चरण चरणे सब्राइक्ति सब्सक्राइब कर सकते हैं या मसे भी आपने कर सकते तीक डोस्तो चरण चरण चर्ण या ठड़े जुत्किया देग आपता है назад तहीं प्रति अभय वह चलते हैं है हुआ है इस निर अभयाम श्यार्थ अभावावार्थ प्रतम पड़ मैं सुझ्वी विभक्ति यानिकि इस अभी कर दोगी शॉच्टिमी विभक्ति को हम करेंगे निर जनम तो जनानाम अभावह यानिकि इसमें कौन सी निर्थ में वतना होता है नहीं या अभाव होना ठीक है न दोस्तों तो इसमें कह रहा है निर्थ जनाम तो जनानाम अभाव थीक है ना तो लोगों का है अभाव यहां पर यह पर जो लोग है उनका क्या है अभाव है निरमक्षिकम तो मक्षगाणाम अभाव है तो इसमें क्या है तो इसमें हो गया मक्ष का नाम अभाव यानकी मक्षनों का भी क्या है अभाव है ठीक है नाम कि समास्विग्रDN हो अब अभाव का प्रूव गरें तो उसके वहाई हैं संका है अभाव है थिक है देखते हैं निर वा धनम तो था नहिए वार तो बाधा क्या है वहाँ पर बादाहों का अभाभ है अमब्ख वीडरीन रसमें वीच्ट नेर्थ नह के जानकार्षए नदनाय किए फेlling कर रहा है तो दिन घृत भट लग Metta यह ने कर दो में हो गया जलश्य अभाव हो इसमें आपने दोस्तों इसको अभाव के अर्थ में दोगों को अभाव सब्सक्राइब और इसके बाद में बांव बाधा नाम अबाब बाधाओं और धनका उसका हो जाएगा निर्धन समस्त पद जो है वह इसके वाहाब में देखें यथा क्या है दोस्तों समस्त पद है इसका यथा सक्ति का क्या हुआ सक्तिक्रम्या यानिकि सक्तिके अनुशार ठीके नुश्ञार牙की समस्तपानत्ना एता हो गया समास बिगने करेंगे तो सक्तिक्रम्याा फिर आधे भाह समास के गाओ रहा है इसमें यथा गाओ के प्रम्य के मत्लव रूप में इसका अर्थ हम कर रहे हैं यथा मति तो मतिम अनतिक्रम्या मति के अनुशार ठीक है दोस्तों यथा । तो शास्त्र में अनुशार समस्त्र पत जो उसको देख करके हमें क्या करना है उसके बार में यत्षा- विधि. विधिि ए ने क्या हो जाएगा विधि के बिदिम अनतिक्रम्यः विधि के अनुसार। यच्छाम उतियो तो इच्छा गेए और से लॉटकुटर अनुसरें और यह दोनों यूफ यूफ दोनों का अर्थ जाना और इसके समस्थ पदों के वह समाच को जांकरके फिर यह का इसी हिंपी एर्था विदिम अन assim Tक के अनुसार्य ये इच्छाम अनुसारिम क्या है priy동 search सवास्क में अब आगे चलते हैं कि देखिए दोस्तों कि अब्यां पदम सअब्यक्षाथ सईतम प्रतम पदमें क्या है तृतियाग रखती होती है ठीक है इसका अपन चाहिंगे सईतम में ठीक है देखिए इसमें है सचरित्रम सचरित्रम तो इसमें हम सचर का जो अर्थ है वो सईतम की अंसार ले रहे हैं और तरत्यां लगती हमें करनी है ठीक है दोस्तों देखिए सचरित्रम मतलब होता है चत्रेण सईत्रम तो अपने समस्त पत्का वो किया वो किया चित्रेण सईत्रम सचेत्र को हो डियुक एंगे इसके के मतलता और निटीद करें गरियेंगे और समस्त के रिखेंगे जो कुंदानेanku संहैत्र के समस्ता परिख़ः का इसके इए g savings साज चेत्र सुलह है इसका प्रफालों करनेका करींगे दोस्तों तो इसका क्या होतहिए सास्त्रम यानि कि इसमें इसमें उसके साथ में इसका समास्त्रम का समास्त्रम क्या हो गया सास्त्रम के साथ उसके बाद में सधर्म सधर्म यानि कि धर्मेन सहित्रम यानि कि क्या हो जाएगा दोस्तों सधर्म का हो गया धर्म के साथ और इसका समास्त्रम क्या हो जाएगा धर्मेन सहित्रम ठीके दोस्तों इसके बाद में अपन देखते हैं आप друг की आस्ट्रम ज्वार्ण स його स्वाह रहें तो इसको समाषिद्गा बिर्ण हम क्या आप अस्त्र हों क्यों हूता है उइंद साथ इसको स्ईत्रण इसको सह प्रैfolg में सॉन मत्या बंद आणीर्ण शुन ज्लें हम साथ में आप इसका हुआ दिन सफ में 20ेद तो सास्त्र के साथ और सधर्मन तो क्या हो गया दोस्तों सस्थ्रम ही तो सस्त्रेन साथ जिसमें हमने समस्त पदो को देखा दिग्रे कि फिर सकंद में हिंदी अर्थिसकार कर दिया यह वह समास में जो यथा और और इसमें क्या वहते हैं उपर इन सित्यादी जो विवक्तियां को हम हमने देखा यह सश्टी विवक्ति की फिर इसमें हमने तृतियार वक्ति कर दी है ना और इसमें मतलब अब्याव के अनसार क्या करते हूं इसको अर्थ विद्ग्रय को किया जाता है ठीक है दोस्तों अब हुआ कि यह हमारा अब्यवाव समास जो है यहां पर संपूर होता है अगली जो प्रक्षा है हमारी वो तक पुरुष समास की है उसमें हम करमधारिश समास और दिगु समास दोनों के बारे में पढ़ेंगे ठीक है दोस्तों और आज के लिए इतना ही धन्यवाद